अच्छा अच्छ नहीं है यह लांट कोड़ाव विडियो सिरीज यह वीडियो सिरीज उनके लिए है जो कंप्लेट कोड़ाव सेखना चाहते हैं यह इस वीडियो सिरीज का वीडियो नमबर 73 है इस वीडियो में हम Thread class की Is Alive method discuss करेंगे So, let us get started now Okay, first few things about the Is Alive method So, it is used to check if a thread is Alive or not जो Is Alive method है, वह यह चेक करने के काम में आती है की जो Thread है वह भी Alive है या नहीं Now, here Alive means Thread has started but not been terminated अब हम जब यह कह रहे हैं कि Is Alive method Thread Alive है या या यह चेक करने के काम में आती है तो हमें Alive क्या होता है वह समझना पड़ेगा तो Alive का मतलब है कि Thread start तो हो चुका है पर वह भी Terminate नहीं हुआ है, Dead state में नहीं गया है तो उस state को हम बोलेंगे Alive, अब simply वैसे Is Alive method की functioning यदि आपको याद रखना है तो उसके लिए यहां इस table में कुछ Is Alive method के call के return value के बारे में लिखा हुआ है वो यदि आपने याद रख लिया तो Is Alive की functioning आपको clear हो जाएगी जैसा कि हम जाते हैं कि जो thread है वह पांच state में होता है जब हम thread create करते हैं यानि thread का object बनाते हैं तो वह new state में आ जाता है उसके बाद में जब start method call करते हैं तो वह renewable state में होता है उसके बाद जब thread running state में आ जाता है execution होने लग जाता है तो वह running state में आ गया जो Thread है वो पांच स्टेट में रहता है तो यहां पी इन पांच स्टेट में जब Thread होगा तो इस AlliU कौन सी बेल्यू रिटन करेगा यह important part है तो जब Thread New State में होता है मतलब Newly Created Thread है Thread का object बना चुके हैं जस्ट उसके बाद में यह आपने इस AlliU method कॉल किया है तो इस AlliU फॉल्स रिटन करेगा यहांनि Newly Created Thread जो है यह इस्टार्ट में हमने कॉल नहीं किया है तो वो अभी AlliU नहीं है वो सिर्फ Created है तो इस AlliU method फॉल्स रिटन करता है उसके बाद में यह थ्रेड रनेबल स्टेट में आ गया यह यह इस्टार्ट में हमने कॉल कर दिया बट यह थ्रेड ब्लॉक्ड इस्टेट में अब्यूसली method कॉलिंग यह पॉसिबल नहीं है तो इसको डिसकस करने का कोई मतलब नहीं यहां पर देन थ्रेड यह तर्मिनेट हो गया यह कंप्लीट हो गया तो उस केस में थ्रेड जो हो डेड इस्टेट में चला जाएगा तो उस केस में यह थी हमने इसलाइव method कॉल किया तो जो इसलाइव method है वह जो विल्यू रिटन करेगी वह है फॉल्स नाव लेट इस डिसकस ओल देस्टिंग्स प्रेक्टिकली fine so let us discuss this program यहां पर हमने शुद्ही क्रियेटेट परग्राम को ciao इसम्हफिकली प्रियू में मायर रन अबल क्रियेट किया है जो रनेबल इंटरफेस के इंप्लिमेंट कर रही है अब इसमें है run method हमने provide कि है so that thread का code हम run method में लिख सकें तो यहां पे देखें run method के code में मैंने क्या लिखा हुआ है very first हमने यहां पे very first line जो लिखा हूए thread is running हम जानते हैं कि run method का execution start हो मतलब thread जो running state में आ गया क्या running state में यहां पे लिखा हूआ भी मैंने comment में एंड उसके पाद में मैंने इसालाइव मेंटट को कॉल किया हुआ है सो थ्रेड करन्ट पहले हमने यह में जो रन मेटड जिस ट्रेड के त्रू एक्जीक्योट हो रहे है उसका अबजेक्ड घेट किया और फिर इसलेयू कर रहा है वह अश्य त्रेड को चले कि नहीं है इस त्रेड में प करने के बाद में इसको 500 millisecond के लिए हमने ब्लॉक भी करवा दिया है एंदेन आई के विल्यू प्रेंट करवाया है जैसी लूप कंप्लीट होगा थ्रेड कंप्लीटेड मैंने लिख दिया क्योंकि त्रेड की जो रन में थेड़ यहां पर कंप्लीट हो रही है ते थ्प्रेय के लिए हमने मेन मिन अदर के लिखा तो सबसे हमने जो माइरैनेबल क्लास क्रीयेट के ऊसका अबजेक के अव्रुखी कौन शकौनए यहां ठ्रेब lange councils निए स्कौनीन यहां पर करने के जस्ट बाद में तो यहां पर जैसा कि हम पहले डिसकस कर चुके हैं कि इस अलाइबल यहां नहीं आया है उसके बाद में हमने थ्रेट के ओपर स्टार्ट में चॉल किया मतलब गा मेंनं डिक दिया यहां पर जैसान्न धेट करेगा इस नॉइसानल को स्टोसमें यहां पर Jn method call क्या है मतलब यहां पे जो main thread है वह ठ्रेट के complete होने तक weight state में चला जाएगा तो अब thread जो है अपना जो ठ्रेट हो complete होगा zero से nine print करेगा and then वापस जोईन करेगा उसके पाद फिर से मैंने ठ्रेट पी is alive call कर लिया since join method के पास ही जो थ्रेट complete हो चुका है terminate हो चुका है तो is alive method अब यहां पर क्या रिटन करेगा चुंकि three terminate हो गया तो यह false return करेगा fine so let us run the program so that we can test it and look at the output thread is created मतलब new operator को यूज करके जब हमने thread बनाया था तो उस समय is alive method ने false written किया जब thread जो है वो runable state में आया यानि start method call करने के बाद में तो is alive method ने true return कर दिया फिर जब thread running state में आगया मतलब run method का execution शुरू हो गया तो is alive method ने फिर true दिया फिर thread ने यह 0 से लेके 9 तक print किया and thread complete हुआ वापस में thread का execution स्टार्ट हुआ उसके बाद में फिर से मैंने TH thread पर ही is alive method कॉल किया था तो उसने false return किया so conclusion is कि जो thread है यदि new state में ही है start नहीं हुआ है तो is alive false return करेगा जैसे हमने start method कॉल किया उसके बाद में या तो runeable state में होगा या running state में ब्लॉक्ड का तो कोई scene create ही नहीं हो रहा है यहां पर मतलब ब्लॉक्ड मीजला कॉल करने का कोई significance नहीं है तो यदि thread runeable state में है या running state में है तो is alive true return करेगा और जैसी thread complete हो जाएगा या terminate हो जाएगा so thread जो है वो dead state में आ जाता है तो उस case में फिर से यदि is alive हमने call किया तो यह रिटन करेगा फॉल्स okay so this is the use of is alive method thanks for watching this video